दोस्तों नमस्कार, मेरे इस यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम फिर से बात करेंगे मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। हम इंपॉर्टेंट दो पॉइंट के ऊपर डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट अपने पास रहेगा इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में हम लेवल प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे। दूसरा ट्रेडिंग जो पॉइंट है वह रहेगा दोस्तों स्विंग ट्रेडिंग के लिए हम क्या कर सकते हैं। इस के ऊपर आएगा सी हमें लेके जाना है या पीई लेके जाना है या पीई शॉर्ट करना है या सीई शॉर्ट करना है, इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट बिल्कुल कीजिएगा। और दूसरा पॉइंट है दोस्तों, अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया अभी तक, बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप चेक कीजिए, वहाँ हमने लिंक डाल दिया है। चलेंगे दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं हमने पिछले दिन का ये डाटा है। पिछले दिन हमने बोला था पिछले वीडियो में कि 6830 रुपये के ऊपर निकलता है इसका प्राइस, तो हम बाई करके जाएंगे। यहाँ पे मैंने यहाँ एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ था इस तरीके से, और इसके ऊपर निकलता है इस कैंडल के ऊपर, तो हमारा बाई था। और आज का जो हाई इसने लगा के आया है वह है छः हज़ार आठ सौ पंचानवे रुपये पैंतालीस पैसे का। तो इसने हमारा जो टारगेट है दोस्तों उसको ऑलरेडी अचीव करते हुए देखने को मिला है आज इसमें, और बहुत अच्छे तरीके का मूवमेंट्स इस स्टॉक्स में देखने को मिला आज के ट्रेडिंग सेशन में। जिस तरीके से हमने एनालाइज किया हुआ था उसी तरीके का मूवमेंट हमें नज़र आते हुए आज देखने को मिला है। तो ये हो गया दोस्तों पिछले ट्रेडिंग डे की बातें। यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए हम कौन से लेवल के ऊपर बाई करके जा सकते हैं। तो हम दोस्तों इसको बाई करके जा सकते हैं छः हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये के ऊपर निकलता है इसका प्राइस, तब हमारा पहला टारगेट होगा दोस्तों इस दौरान छः हज़ार नौ सौ चालीस रुपये का, और दूसरा टारगेट होगा छः हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का। दोस्तों इस दौरान हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे वह अब होगा छः हज़ार आठ सौ चालीस रुपये का। ये लेवल दोस्तों नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए, इंट्राडे के लिए रहने वाला है, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं और इसके अनुसार आप अपना व्यू प्रॉपर बना सकते हैं। यहाँ पे बाई लेवल मैं क्यों दे रहा हूँ इस पॉइंट को थोड़ा सा क्लियर करने का प्रयास करूँगा। यहाँ पे देखिए कंटिन्यू अभी का मैं टाइम फ्रेम बताऊँ तो अप ट्रेंड में हमें चलते हुए इस स्टॉक्स के ऊपर मूव आते हुए देखने को मिल रहा है।
और हम प्रॉपर डाउन साइड कभी भी आ नहीं पा रहे हैं। ये जब एरिया अपना सपोर्ट एरिया है प्रॉपर, और यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन का भी एक ब्रेकआउट होते हुए हमें देखने को मिला है। इस ट्रेंड लाइन में ये देखिए इस तरीके का मूवमेंट्स हमें देखने को मिल रहा था अभी पिछले चार कैंडल में, और आज का कैंडल है वह इस रेंज से ऊपर क्लोजिंग हमें देखने को मिला है। और इस पॉइंट को देखिए दोस्तों, ये एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर ही जाके क्लोज हमें देखने को मिल रहा है अभी यहाँ से। ये देखिए कल अगर यह कंटिन्यू करता है, इस हाई को ब्रेक करेगा तो अगला टारगेट हमारे पास छः हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये के आसपास एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, तो वहाँ तक आना चाहिए। मतलब हमारा पहला टारगेट आराम से अचीव होते हुए देखने को मिलेगा कल के लिए भी। तो ये सभी पॉइंट्स को मैंने ध्यान में रखते हुए हमारा लेवल निकल के आ रहा है इंटरडे ट्रेडिंग के लिए। ये हो गया दोस्तों अपने पास इंटरडे ट्रेडिंग के लिए इम्पोर्टेंट लेवल। और अभी आप सीई लेके रखे हैं तो बिल्कुल प्रॉपर बने रह सकते हैं। स्टॉप लॉस अपना अभी ये लेवल है छः हज़ार सात सौ तीस रुपये का स्टॉप लॉस है, छः हज़ार सात सौ तीस रुपये का ये स्टॉप लॉस है दोस्तों। सीई जो लेके रखे हैं अभी प्रॉपर इस सपोर्ट लाइन के ऊपर जब निकला था प्राइस तब, या आज भी आपने सीई लेके रखा है या लिए हैं तो प्रॉपर प्रॉफिट में होंगे बिल्कुल। और अभी अपना जो नेक्स्ट टारगेट है वह सात हज़ार एक सौ अस्सी रुपये का है, तो यहाँ तक आना चाहिए कल के सीज़न में। अगर यह आज के हाई को ब्रेक करेगा तो एक मूवमेंट देखने को मिलेगा, फिर ऊपर के लेवल में हमें छः हज़ार नौ सौ साठ से ऊपर क्लोजिंग जब देखने को मिल जाए तब एक ऊपर के लिए मूव जो आएगा वो फास्ट होगा और फास्ट हमारा टारगेट भी अचीव होते हुए देखने को मिलेगा। तो अभी आप सीई बाई करके जा सकते हैं प्रॉपर, ये सपोर्ट लाइन के नीचे अपना स्टॉप लॉस रहेगा, या पीई आप शॉर्ट करके जा सकते हैं और इस सपोर्ट लाइन के नीचे ही अपना स्टॉप लॉस रहेगा। इस तरीके से मैनेज करना है कि सपोर्ट लाइन के नीचे अपना स्टॉप लॉस पड़े और हमको प्रॉफिट का टारगेट भी अच्छा रहे। सीई बाई कर रहे हैं या पीई सेल कर रहे हैं, दोनों कंडीशन में, या फ्यूचर को भी आप उठा के जा रहे हैं तो एक पीई उठा लीजिएगा जिससे आपको सेफ्टी मिल जाएगा, प्रॉपर रिस्क जो होगा वो फिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं। जैसे फ्यूचर को आपने एक फ्यूचर को अभी उठा लिया, बाई किया, इसके बाद क्या करना है, एक पीई को भी बाई कर लेना है। इस पीई को आप अपने अनुसार उचित मूल्य में खरीदना है, जिससे ऐसा मैनेज हो कि प्रॉपर रिस्क जो होगा वह छोटा सा हो। इसमें आपको मार्जिन जो लगेगा दोस्तों वह बहुत कम लगना चाहिए, अराउंड तीस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये का मार्जिन लगता है इसमें। और इसके साथ आपको स्टॉप लॉस मिल जाएगा, स्टॉप लॉस फिक्स हो जाएगा। पीई जब आप बाई करेंगे तो एक निश्चित प्राइस का स्टॉप लॉस फिक्स होता है पाँच हज़ार या दस हज़ार, उससे अधिक आपका लॉस नहीं हो सकता। लेकिन प्रॉफिट जैसे जैसे यह ऊपर की ओर जाता जाएगा वैसा प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। जब आप इस तरीके का बाई करके जाते हैं तब फ्यूचर को और पीई को आप प्रॉपर इसमें अध्ययन कर लीजिएगा, इसके बाद ही इस तरीके का पोजीशन बनाइएगा। यहाँ खतरा कम रहता है क्योंकि स्टॉप लॉस आपका पीई जो है वह बन जाता है। यह आपके प्रॉफिट को खाता जरूर है, लेकिन स्टॉप लॉस भी आपको साथ साथ में देखने को मिलता है इसमें। जैसे आपने फ्यूचर अभी उठाया और ऊपर जाता है प्राइस, तो पीई में तो हमको लॉस हो रहा है, लेकिन फ्यूचर का जो प्राइस है वह पीई से थोड़ा सा अधिक फास्ट भागेगा, अधिक तेज रहता है रफ्तार इसके गिरने की रफ्तार से, तो आप प्रॉपर प्रॉफिट में ही रहेंगे आपके दिशा में अगर मार्केट जा रहा है तब। और मार्केट अचानक गिरता है तो ये पीई अचानक से बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे जो लॉस होगा फ्यूचर और पीई के बीच का वह एक छोटा सा एक लिमिट होगा। यहाँ आप पाँच हज़ार या सात हज़ार, दस हज़ार ऐसे कह सकते हो। प्रॉपर आप चेक कर लीजिएगा कितना लॉस हो रहा है आपको और किस तरीके से आपने मैनेज किया है। मैं प्रॉपर एक आइडिया देने का प्रयास कर रहा हूँ कि ऐसा आप करके जा सकते हो। तो हमारे पास अभी सी बाई रहेगा और हमारा स्टॉप लॉस सपोर्ट लाइन के नीचे है, क्योंकि अभी यह अप ट्रेंड हुआ है, इतना जल्दी डाउन ट्रेंड नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे डर गए थे थोड़ा सा हम लोग कि सपोर्ट लाइन के नीचे आ जाता, क्लोजिंग मिलता इस कैंडल को, तो हम एग्जिट करना पड़ता हमको सी ई से। लेकिन ऐसा कुछ कंडीशन हुआ नहीं, वापस यहीं से बाउंस बैक हमें देखने को मिला है और ये हो सकता है कंटिन्यू करे, एक मूवमेंट भी देखने को मिले बड़ा। तो हम वेट करेंगे सी ई जो भी लेके रखे हैं अभी, और पी ई अभी लेना नहीं है, सेल साइड मेरा कोई व्यू नहीं रहेगा। कल हो सकता है थोड़ा सा ऊपर जाए, इंटरडे में फंस सकते हैं, ऐसा भी एक चांस दिख रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ से कंटिन्यू गया। कल रेड कैंडल हो सकता है इसी आसपास क्लोजिंग मिले, फिर अगला दिन ग्रीन बने, ऐसे छोटा छोटा अगर कैंडल बन रहा है अभी दिख रहा है उस तरीके के पैटर्न में, तो इस बात को ध्यान रखना है। इंट्राडे में कल फंसना नहीं है। आज का जो प्रॉफिट बना है उसको कल सबको लॉस में नहीं कन्वर्ट करना है। जो भी नए ट्रेडर हैं वे, मान लीजिए आज आपने दो हज़ार रुपये का अर्न किया हुआ है तो कल स्टॉप लॉस आपको कितना लेना चाहिए? अधिकतम आपका बारह सौ से चौदह सौ इतना रुपए का आप स्टॉप लॉस ले सकते हो प्रॉपर। कल नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में आपका छः सौ पाँच सौ ऐसे सेफ होना चाहिए। आज के प्रॉफिट को सेव करना सीखिए थोड़ा सा, पूरा स्टॉप लॉस मत दीजिए जिस दिन स्टॉप लॉस दे रहे हैं उस दिन, तभी आप पैसा बना सकते हैं मार्केट से। तो दोस्तों ये मेरा पर्सनल व्यू था मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। बाकी आप बाई या सेल जो भी करते हैं वह अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस जरूर ले लीजिएगा।
क्योंकि मैं आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूं और आप मेरे एडवाइस से बाई या सेल ना करें। बाई सेल करने से पहले आप अपना विचार अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस इस सभी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए अपने अनुसार ही बाई या सेल करें और प्रॉपर रिस्क रिवार्ड को मेंशन रखें, मनी मैनेजमेंट को ध्यान में रखें, तभी पैसा मार्केट से बना पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा जिससे हमारा उत्साह बना रहे। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।